हेलो एवरीवन, आज हम, आज से हम स्टार्ट करते हैं कंपनी एक्ट 2013 का रिवीजन, स्पेशली रहेगा CMA-INTER वालों के लिए। ओके, तो ये आपका 2022 सिलेबस और 2016 सिलेबस दोनों में कवर होता है और 40 से तुम्हारा 45 नंबर तक कवरेज होता है इस चीज़ का। आपका डायरेक्ट दो क्वेश्चन आएंगे भाई, 15 15 30 हो जाता है, 3 भी हो सकते हैं और एमसीक्यू का पोर्शन भी आपका आता है। तो 40 से 45 नंबर का आपका कवर होगा, ठीक है। तो सर कंपनीज एक्ट चालू करते तो सर कंपनी का मतलब समझा दो। हाँ जरूर, कंपनी मतलब होता है company which is incorporated under this act और एनी अदर प्रीवियस एक्ट। ऐसा कंपनी जो इस एक्ट में बना है और या तो कोई प्रीवियस एक्ट में बना है, प्रीवियस एक्ट मतलब 1956 में जो बना हुआ है, ओके। और इस एक्ट के प्रोविजन पूरे अप्लाई होंगे ऐसे कंपनी जो इस एक्ट में बने। साथ ही साथ banking company, insurance company, electricity company और अंडर स्पेशल एक्ट। <coughs> क्या सर सिर्फ इतना सा डेफिनेशन है? हाँ, कंपनी का मतलब इतना डेफिनेशन होता है। अब जानिए कि कंपनी मोस्टली किस लिए बनाया जाता है, उसकी स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं। ओके, हम इसको समझेंगे शॉर्ट, शॉर्ट फॉर्म में। Okay, characteristic of the company होता है एस टी एस सी ने लाख रुपए का पीसी खरीदा। सर ये शॉर्ट फॉर्म से याद हो जाएगा? हाँ जरूर याद होगा। एस मतलब होता है सेपरेट लीगल एंटिटी, टी मतलब होता है आपका transferability of the share, S मतलब सेपरेट प्रॉपर्टी, सी मतलब common seal, limited liability and perpetual succession, capacity to be sue and to be sued. Sir क्या इतने में कैरेक्टरिस्टिक खत्म हो जाता है? हाँ, आप ध्यान से सुनिएगा। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द कंपनी में सबसे पहला बोलता है कि सेपरेट लीगल एंटिटी। कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होता है, वो डिफरेंट होता है अपने मेंबर से, उसके मेंबर अलग होंगे और कंपनी अलग होगी, ये बात तुमको ध्यान रखना है। मतलब कंपनी अलग, मेंबर अलग। यस, ये सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट है। Transferability of the share, company case में आप शेयर को इजिली तरीके से ट्रांसफर कर सकते हो, बट प्राइवेट कंपनी केस में ट्रांसफर नहीं कर सकते आप। सेपरेट प्रॉपर्टी, कंपनी अपने नाम पे प्रॉपर्टी खरीद सकती है, अपने नाम पे प्रॉपर्टी बेच सकती है भाई। कॉमन सील मतलब क्या होता है? कॉमन सील मतलब जो आप सील लगाते हैं उसको कॉमन सील ही बोला जाता है, बट अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू कॉमन सील को मैंडेटरी यहाँ पर ऑप्शनल रख दिया गया है। बट अगर कंपनी के पास कॉमन सील नहीं है तो दो डायरेक्टर या तो एक डायरेक्टर या तो एक कंपनी सेक्रेटरी उसको साइन करेगा। Okay done. Limited liability, the main feature and characteristic of the company is that it is having limited liability. Limited liability का मतलब होता है जितना तुम्हारा nominal value of the share है उतना तुमको पे करना पड़ेगा भाई, ये होता है लिमिटेड लाइबिलिटी। ओके, होता है। उसके बाद आता है परपेचुअल सक्सेशन, मेंबर्स मरे जिए कहीं भी जाए मेरे को कोई मतलब नहीं है, कंपनी चलेगा मतलब चलेगा। अनलाइक द पार्टनरशिप, पार्टनरशिप में अगर किसी भी पार्टनर की डेथ होती है तो उस केस में वाइंड अप हो जाता है, डिसोल्यूशन हो जाता है। लेकिन कंपनी के केस में ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट किसमें चलता है? परपेचुअल सक्सेशन के कॉन्सेप्ट में चलता है। मेंबर्स में डाई बट But company goes till wind up. इसका मतलब ये है कि कंपनी को एक्ट ने बनाया है तो एक्ट ही डिसॉल्व करेगा भाई, मारने वाला भी लॉ है तो बचाने वाला भी लॉ होगा। Okay done. Capacity to be sue and to be sued, कोई कंपनी के ऊपर केस कर सकता है और चाहे तो कंपनी किसी के ऊपर केस कर सकती है अपने नाम में। सो क्या बोलते हैं, capacity to sue and to be sued. मतलब सर इसमें से पाँच सात ठो कैरेक्टरिस्टिक आपने बताया, separate legal entity, transferability of the share, separate property, common seal, limited liability, perpetual succession, capacity to sue and to be sued. Yes, इतने में आपका खत्म होता है। अब एक नया कॉन्सेप्ट आता है आपका lifting of the corporate veil. इससे पहले सबसे पहले आप समझिए कि कॉर्पोरेट वेल मतलब क्या होता है। कॉर्पोरेट वेल एक ऐसा पर्दा है, कॉर्पोरेट वेल एक ऐसा पर्दा है जो शेयर होल्डर्स और कंपनी को डिफरेंट रखता है। मतलब एक कंपनी और शेयर होल्डर के बीच में एक पर्दा है जो उनको सेफगार्ड देता है ताकि कंपनी की जो भी लाइबिलिटी है उससे शेयर होल्डर्स मेंबर बच सकें। इसको कॉर्पोरेट वेल का थ्योरी बोला जाता है, ठीक है। अगर किसी केस में कम कोर्ट को लगता है, गवर्नमेंट को लगता है कि अगर कंपनी फ्रॉड करी, गिल्टी कर रही है, तो कॉर्पोरेट वेल को लिफ्ट करेंगे, मतलब घूंघट को उठाया जाएगा और देखा जाएगा कि अंदर कौन है जो हरामीपंती कर रहा है। ओके, गॉट माय पॉइंट। तो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट मतलब वेल मतलब ये होता है कि if any circumstances court और central government found that the anyone is doing the guilty और anyone is doing the fraud work, then the lifting of corporate veil is necessary. Okay, कुछ कुछ केसेस में lifting of the corporate veil आपका जरूरी हो जाता है, like protection of the revenue, determination of the enemy character, prevention of fraud, protection of public policy, mere sham और क्लॉक। मेयर शैम और क्लॉक मतलब ये होता है act to deceive the third party. आप ऐसा काम कर रहे हैं जिससे कि आप थर्ड पार्टी को डिसीव करने की कोशिश कर रहे हैं। Company act as agent of share holder. भाई कंपनी इस तरीके से काम कर रहा है ताकि शेयर होल्डर का एजेंट है तू ना, ठीक है। Avoidance of the welfare legislation and contempt of a court. मतलब सर इन आठ केसेस में तुम्हारा कॉर्पोरेट वेल उठना जरूरी हो जाता है। और चीज ध्यान रखेंगे, जिस टाइम पे तुम्हारा कॉर्पोरेट वेल हुआ और कंपनी अगर गिल्टी पाई गई, फ्रॉड पाई गई, तो उस केस में तुम्हारा पर्दा को इग्नोर किया जाएगा। मीन्स सेपरेट लीगल एंटिटी का कॉन्सेप्ट तो तुम्हारा इग्नोर कर दिया जाएगा। ओके, तो इस केस में कंपनी की लाइबिलिटी मेंबर में ट्रांसफर हो जाएगी। समझ गए इस चीज को? तो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल मतलब होता है corporate veil is just safeguard to the members to protect from protect from the liabilities of a liabilities of the company. ठीक है, तो कुछ कुछ केसेस में आपका कॉर्पोरेट वेल नेसेसरी हो जाता है। Okay, formation of the company. Formation of the company आपके सेक्शन थ्री में दिया हुआ है। Public company, private company, OPC को बोलते हैं। एक दो सात, एक दो सात क्या होता है सर? वन पर्सन कंपनी केस में एक मेंबर चाहिए, प्राइवेट कंपनी केस में दो चाहिए मिनिमम, पब्लिक कंपनी केस में सात चाहिए। इतने मेंबर से आप कंपनी को इंकॉर्पोरेट कर सकते हो क्या सर? हाँ, मिनिमम है। सेक्शन थ्री में आपका यही दिया हुआ, आगे जाके और बात करेंगे किसका क्या लिमिट है, किसका क्या लिमिट नहीं है। ओके, तो private company can be either classify into OPC और इन स्मॉल कंपनी। जो स्मॉल कंपनी और वन पर्सन कंपनी है आप उसको प्राइवेट कंपनी ही बोलोगे। ओके सर, गॉट इट। चलो आगे बढ़ते हैं।
अब आप इंपॉर्टेंट है काइंड्स ऑफ कंपनी, कितने प्रकार के कंपनियां होती हैं। चार पांच आपके बेसिस होता है। पहला होता है on the basis of the liability, on the basis of the member, on the basis of control, on the basis of excess of capital और कुछ कुछ अदर प्रकार के भी कंपनियां होती हैं। Okay, so on the basis of the liability, limited by share, limited by guarantee, unlimited company. Limited by share मतलब क्या होता है, जितना मेरे शेयर का पैसा है सिर्फ मैं उतना ही दूंगा। लिमिटेड बाय गारंटी, जितना मैंने गारंटी दिया है वाउंड अप का पैसा, ये सब चीज मैं दूंगा। अनलिमिटेड कंपनी मतलब मैं जितनी मेरी पर्सनल एसेट भी अटैच हो जाएगी भाई, इसको बोलते हैं unlimited company. On the basis of the member, OPC, private company, public company. इसका डेफिनेशन बहुत अच्छे तरीके से आपके हम कवर है, ये आपका वेटेज भी रखता है, इसको हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे। फिर आता है holding and subsidiary, associate, listed, unlisted, government company, foreign company, section 8 company, small company, dormant company, Nidhi company, public financial institution etcetera, और एक प्रोड्यूसर कंपनी भी आपके सिलेबस में है। ओके, सबसे पहले हम समझते हैं वन पर्सन कंपनी आखिर होता क्या है, वन पर्सन कंपनी किस बला का नाम है। एक बात जान लीजिए, ये इंपॉर्टेंट है वन पर्सन कंपनी आपके एग्जाम के लिए, साथ ही साथ इसे conversion one person company to private और पब्लिक कंपनी और private company to one person company आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। एक चीज ध्यान रखिएगा, वन पर्सन कंपनी मतलब ये होता है कि एक ही आदमी पूरा काम करेगा। Yes, only the sole member, okay, only one person as a member. और फर्स्ट टाइम कंपनीज एक्ट 2013 में इसको प्रपोज किया गया है भाई। इससे पहले वन पर्सन कंपनी का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था इंडिया में। चाहे तो limited by share, limited by guarantee के नाम से रजिस्टर्ड हो सकता है, और इनको अपने मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में एक नाम इंक्लूड करना पड़ेगा जिसको प्यार से तुम नॉमिनी का नाम बोलोगे, ठीक है। और नॉमिनी का जो नाम रहेगा वो अपना रिटर्न कंसेंट देगा, जो नॉमिनी रहेगा अपना लिखित में कंसेंट देगा कि yes I I I agree to appoint as a nominee for this OPC, okay. और नॉमिनी चाहे तो आगे जाके विड्रॉ भी कर सकता है, ओके डन। एलिजिबिलिटी देखिए, सिर्फ नेचुरल पर्सन जो रेसिडेंट ऑफ इंडिया है वही कर सकता है, only natural person, not the legal person. जो इंसान है, आदमी है, वही इसको वन पर्सन कंपनी को इनकॉर्पोरेट कर सकता है। अब कंडीशन सुनिएगा, कोई एक पर्सन एक से ज्यादा ओपीसी नहीं बना सकता और एक नॉमिनी एक से ज्यादा ओपीसी का नॉमिनी हो सकता है। यस, 120 दिन तुमको इंडिया में रहना पड़ेगा। कोई माइनर मेंबर और नॉमिनी नहीं बन सकता, even for the benefit purpose. आप चा-, आप आगे जाके सेक्शन 8 में कन्वर्ट नहीं हो सकते, आप एनबीएफसी का बिजनेस कैरी नहीं कर सकते, और no OPC can convert to the any kind of company till the 2 years of expiry of the date of incorporation. मतलब सर जब तक 2 साल ओपीसी बना है, मैं 2 साल नहीं होता तब तक कोई और कंपनी में कन्वर्ट नहीं हो सकता। आंसर इज यस, आप कोई और कंपनी में कन्वर्ट नहीं हो सकते। लेकिन आपकी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है, अगर आपका पेड अप शेयर कैपिटल 50 लाख से ज्यादा हो जाता है और अगर आप एवरेज टर्नओवर 2 करोड़ ज्यादा होता है, उसी दिन आप सीज हो जाओगे, आपको तुरंत कन्वर्ट होना पड़ेगा। उसका क्लॉज अलग से हम पढ़ेंगे आगे जाके उस सेक्शन में। तो मेन कंडीशन क्या होता है सर कि एक आदमी एक ही ओपीसी बनाएगा और एक आदमी एक ही ओपीसी का नॉमिनी बनेगा। यस, अगर बना रहे हो तो तुमको 120 दिन इंडिया में रहना पड़ेगा। तुम माइन, कोई माइनर यहाँ पास मेंबर नहीं बन सकता, ना तो नॉमिनी बन सकता है। तुम आगे जाके सेक्शन 8 कंपनी में कन्वर्ट भी नहीं हो सकते। तुमको नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कॉर्पोरेशन का बिजनेस भी नहीं करना है। कोई भी कम ओपीसी है वो 2 साल तक वेट करेगी अपने इनकॉर्पोरेशन से, तभी जाके आगे जाके वो कन्वर्ट होगी, ठीक है। बट अगर आपका लिमिट थ्रेशोल्ड लिमिट क्रॉस होता है तो surely you can convert, okay. तो बताइए ओपीसी का बेनिफिट क्या होता है, आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो एक बात सुनिए, वन पर्सन कंपनी और सोल प्रोप्राइटर मेन डिफरेंस क्या होता है? सोल प्रोप्राइटर का अनलिमिटेड लाइबिलिटी होता है, उस केस में आपका प्रॉपर्टी भी अटैच हो जा, अटैच हो जाता है, बट वन पर्सन कंपनी केस में आपका प्रॉपर्टी अटैच नहीं होता। सो बेनिफिट ऑफ द ओपीसी ये होता है, जितने सारे बेनिफिट आपको कंपनी में दिए जाते हैं सेम वैसे ओपीसी को दिया जाता है। Like shall be awarded with all benefits of the company like credit, bank loan, access to the market, limited liability, legal protection. Legal protection ये कि आपको एक नाम दिया जाएगा, एक फेम दिया जाएगा, जिसको आप लोग कंपनी के नाम से जान, अगर आप ओपीसी खोलते हो तो आपकी पूरी दुनिया जान जाने कि आप कंपनी में रजिस्टर्ड हो, कोई एक सोल प्रोप्राइटर को कोई नहीं जानता है, लिमिटेड लेवल पर रहते हैं। आप ओपीसी किए तो आप बड़े मार्केट में भी एक्सेस कर सकते हो because you are an company. Okay, opportunity start own venture, आपको खुद की अपनी बिजनेस खोलने की अपॉर्चुनिटी मिली जा रही है भाई, ठीक है। और बाकी कंपनियों के मुकाबले, काइंड्स ऑफ कंपनी के मुकाबले ओपीसी में आपका कंप्लायंस कम रहता है। ओके, समझ गए बेनिफिट को। कुछ कुछ रिलैक्सेशन दिया गया है ओपीसी को, आपको कैश फ्लो स्टेटमेंट फाइल करना नहीं रहता, ठीक है। और आप चाहें तो जो आपका अटैच्ड है, फिक्स्ड है, उसको डायरेक्टर साइन कर देगा, जरूरी नहीं कि कंपनी सेक्रेटरी साइन करे उस चीज को। आपको annual general meeting as per the section 96 करवाने की जरूरत नहीं है। एजीएम और एजीएम अंडर सेक्शन 100 एंड 111 भी यहाँ पर अप्लाई नहीं होता, ठीक है। अगर आप रिजोल्यूशन रख रहे हैं और अगर आप सिर्फ मिनट्स बुक में अपना एंट्री लिख देते हैं तो डीम टू भी मान लिया जाएगा कि आपने कंप्लायंस को कंप्लीट कर दिया गया। इतना ज्यादा रिलैक्सेशन आपको ओपीसी के केस में दिया जाता है। ओके, डन। अब देखिए conversion of conversion conversion of OPC into public और प्राइवेट कंपनी। ध्यान रखेंगे ओपीसी एक एक परसेंट बनाता है, पब्लिक कंपनी सात बनाते हैं, प्राइवेट दो बनाता है मिनिमम। जहां पास एवरेज एनुअल टर्नओवर दो करोड़ से ज्यादा होता है आपका, या तो पेड अप शेयर कैपिटल पचास लाख से ज्यादा होता है, उसी दिन से कंपनी सीज हो जाएगा operate as a one person company, उसी दिन से सीज हो जाएगा to operate as a one person company. So mandatory है कि आपको छह महीने के अंदर पब्लिक या तो प्राइवेट लिमिटेड में कन्वर्ट होना पड़ेगा। अगर आप पब्लिक में जाते हैं तो सात मेंबर मिनिमम चाहिए आपको, अगर आप प्राइवेट में जाते हैं तो दो मेंबर चाहिए एज द केस में भी, ठीक है। अगर आप अल्ट करने के चांसेस में आते हैं तो ओपीसी को अपना memorandum of association and article of association को अल्ट करना पड़ेगा बाय पासिंग द रिजोल्यूशन, ठीक है। OPC shall within 16 days from the date of applicability give notice to the registrar of the company in INC 5 informing that it has ceased to be OPC, now it is required to convert itself. मतलब जिस दिन वो उसको लगा कि भाई मेरा टर्नओवर पेड अप कैपिटल क्रॉस हो गया, तो 60 दिन के अंदर आरओसी को बताएगा भाई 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 मैं ना अब बड़ा आदमी बन गया हूँ, मेरा ना टर्नओवर और ये सब क्रॉस हो चुका है, तो अब मैं आगे जाके कन्वर्ट हो जाऊँगा छह महीने के अंदर, वो बताना पड़ेगा कि मुझे अब कन्वर्ट होना पड़ेगा। ये क्या बोलता है इसमें, conversion of OPC into public and private company. Okay, conversion of private company to OPC. अब बड़ा आदमी छोटा बनना चाह रहा है, मतलब प्राइवेट कंपनी है ओपीसी बनना चाह रहा है, हो सकता है भाई प्रॉफिट नहीं हो रहा होगा, हम नुकसान में चल रहे हैं, हो सकता है कि मेरे को अकेले काम करना है। तो इस केस में होता है private company other than section eight company, section eight company छोड़ के ऐसी कंपनी जिसका एवरेज टर्नओवर दो करोड़ से ज्यादा नहीं है भाई और पचास लाख से पेड अप शेयर से ज्यादा नहीं, मतलब छोटी है, जस्ट अपोजिट उसका लिमिट। तो उस केस में स्पेशल रिजोल्यूशन पास करके तुम चाहो तो प्राइवेट कंपनी से ओपीसी में कन्वर्ट हो सकते हो, लेकिन तुम लोग को एक चीज ध्यान देना है कि तुमको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी गेन करना पड़ेगा। किन से? मेंबर से, अप, आप अपने मेंबर से, क्रेडिटर से, और company is to file copy of S R to R O C in thirty days from the date of passing such is resolution form M G T fourteen. Special resolution आप पास करोगे, एनओसी भी ऑब्टेन करोगे मेंबर्स ऑफ क्रेडिटर को, और साथ इसको फाइल करोगे आरओसी को with copy of the special resolution within thirteen days from the date of passing such resolution in form number MGT fourteen. Okay, और उसके बाद कंपनी को आईएनसी सिक्स भी फाइल करना पड़ेगा भाई, उसमें बताना पड़ेगा कि declaration of turnover paid up share capital, हमारा टर्नओवर इतना है, हमारा पेड अप शेयर कैपिटल इतना है, ये सब कौन देंगे डिक्लेरेशन? डायरेक्टर देंगे। ओके, एफिडेविट देंगे that members and creditor consented, affidavit बना के देंगे कि हमारे क्रेडिटर और मेंबर्स ने हमें कंसेंट दे दिया है, ठीक है, हमारे मेंबर्स कितने हैं और क्रेडिटर उनका मेरे को लिस्ट देना पड़ेगा, latest audited balance sheet and profit and loss भी मेरे को सब करना पड़ेगा, साथ ही साथ copy of NOC from the secure creditor. मतलब अगर मैंने कन्वर्ट के लिए बोला तो मैंने स्पेशल रिजोल्यूशन पास किया तो एमजीटी फोर्टीन दे दो भाई। अब आईएनसी सिक्स भी फाइल करना पड़ेगा, आईएनसी मतलब इनकॉर्पोरेशन, मैं ओपीसी में इनकॉर्पोरेट हो रहा हूँ तो मेरे को नया चीज बताना पड़ेगा, तो उसमें मेरे को टर्नओवर का डिक्लेरेशन, साथ ही साथ पेड अप शेयर कैपिटल का डिक्लेरेशन कौन देगा? डायरेक्टर देगा। ओके, और एफिडेविट देंगे कि मेंबर्स और क्रेडिटर से हमें कंसेंट मिल चुका है। Okay, list of the members और क्रेडिटर भी हम देंगे भाई, लिखे कितने मेंबर्स है और कितने क्रेडिटर हमारे पास, ठीक है। लेटेस्ट ऑडिटेड बैलेंस शीट और साथ ही साथ profit and loss audited balance sheet मतलब फाइनेंशियल स्टेटमेंट हमको फाइल करना पड़ेगा, और एनओसी सिक्योर क्रेडिटर से जो आया वो भी हमको फाइल करना पड़ेगा। ओके, समझ गए। अब देखिए प्राइवेट कंपनी क्या होता है। अगर आप प्राइवेट कंपनी डेफिनेशन समझ गए, पब्लिक कंपनी एक बार समझ जाएँगे। अभी आप पढ़ रहे हैं on the basis of the member, पहला आपने क्या पढ़ा? वन पर्सन कंपनी, इंपॉर्टेंट है भाई एग्जाम के लिए, मैं पहले बता रहा हूँ इस चीज को। फिर आता है प्राइवेट कंपनी। प्राइवेट कंपनी ये होता है minimum paid up share capital S में भी प्रेस्क्राइब, और उसके आर्टिकल में तीन बातें लिखी होती है। पहला बात होता है रेस्ट्रिक्शन, दूसरा limitation and third one is prohibition. Restrict करता है ट्रांसफर ऑफ इट्स शेयर को, लिमिट करता है मेंबर अप टू 200 और प्रोहिबिट करता है public subscription into its share capital. अगर तीन चीजें तुम पा जाते हो तो उसको प्राइवेट कंपनी बोलोगे। यस, उनको आपको प्राइवेट कंपनी बोलना पड़ेगा। मतलब ऐसी कंपनी जो अपने शेयर को ट्रांसफर करने के लिए रेस्ट्रिक्ट करती है, मेंबर 200 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, प्रोहिबिट करता है पब्लिक सब्सक्रिप्शन से, पब्लिक सब्सक्रिप्शन से पैसा नहीं मंगाता, यस श्योरली वो प्राइवेट कंपनी है। अब एक चीज ध्यान रखेंगे, जो 200 मेंबर अकाउंटिंग में उसमें 2% इंक्लूड नहीं होते। Employees who are the shareholder of the company and former employees who are the still shareholder of the company, ये दो लोग आपके 200 मेंबर में इंक्लूड नहीं होंगे। और एक चीज ध्यान रखेंगे, अगर कोई दो लोग मिलकर एक शेयर को होल्ड करते हैं तो shall be counted as a one, provided further that joint holder of the share shall be counted as one. दो लोग मिलकर होल्ड करें तो उसको एक ही काउंट किया जाएगा। ओके, अब आते हैं पब्लिक कंपनी में। पब्लिक कंपनी वो होता है जो प्राइवेट कंपनी नहीं। यस, एक ध्यान रखेंगे, प्राइवेट कंपनी में कोई ऐसा नहीं लिखेगा कि private company other than public company, नहीं, आप पब्लिक कंपनी में लिखेंगे कि public company means a company which is not a private company on which is the minimum paid up share capital as may be prescribed. अब ध्यान से सुनिएगा, पब्लिक कंपनी केस में मिनिमम मेंबर आपके 7 होते हैं, सेक्शन 3 में आप लोगों ने पढ़ लिया इनका फॉर्मेशन में, ठीक है। यहाँ पास कंपनी चाहे तो पब्लिक को शेयर इशू कर सकती है, मिनिमम 3 डायरेक्टर चाहिए भाई इनको, ओके, ठीक है। एक चीज तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट है कि अगर कोई भी सब्सिडरी है पब्लिक कंपनी का, उसको deem to be public company मान लिया जाएगा, provided that the subsidiary of a public company shall be deemed to be a public company. जैसे कि एक कंपनी है पब्लिक कंपनी, वो प्राइवेट कंपनी का 52% शेयर अगर होल्ड करके रखती है तो उस प्राइवेट कंपनी को भी आप पब्लिक कंपनी मानेंगे, आप पब्लिक कंपनी का आप नियम लगाएँगे। Okay, got my point? Okay, आगे बढ़ते हैं। होल्डिंग एंड सब्सिडरी का कॉन्सेप्ट क्या होता है? ओके, होल्डिंग सब्सिडरी, होल्डिंग मतलब नाम समझ आ रहा है सर जो होल्ड करता है, सब्सिडरी मतलब जो सब्सिड करता है, मतलब होल्डिंग मतलब ऊपर, सब्सिडरी मतलब नीचे। Okay, company said to be holding and subsidiary relationship, अगर इन दोनों में से कोई एक कंडीशन सेटिस्फाई हो जाता है तो पहला बोलता है कि एक company more than one half of voting rights in another company, चाहे खुद से चाहे थ्रू वन और मोर सब्सिडरी। समझ गए इस चीज को? मैं खुद से, मैं कंपनी हूं, मैं खुद से होल्ड कर रहा हूं, या तो मेरी सब्सिडरी मिलके उसमें होल्ड कर रही है, तो भी अगर मोर देन वन हाफ होता है वोटिंग राइट्स का तो भी मैं उस केस में होल्डिंग कहलाऊँगा। या तो मैं, मेरे board of one company is empowered to compose the board of another company, मेरे कंपनी का बोर्ड जो बोलता है वो सामने वाला बोर्ड ऑफ डायरेक्टर वो काम करता है, तो yes I am surely the holding company. Okay, आप समझ गए। एग्जांपल देखिए, ए लिमिटेड होल्ड करता है 51% we are in B limited, so here A limited is a holding company and B limited is a your subsidiary company. I think you got my point. Okay, associate company मतलब क्या होता है? एसोसिएट कंपनी मतलब उस रेंज में आते हैं 20 और 50 के रेंज में आते हैं समझो। ओके, तो in relation to the other company which satisfy the following condition. पहला, सब्सिडरी नहीं होना चाहिए भाई, अगर सब्सिडरी कंपनी होगा तो कहाँ का associate? The company which is not a subsidiary of another company and another company has a substantial interest in the company and the company and the another company are joint venture to each other. यहाँ पास आपका सब्सटेंशियल इंटरेस्ट मतलब होता है कि 20% और मोर का वोटिंग राइट्स अगर मैं रखता हूँ तो।
20% और मोर, 50 से 50 के रेंज में अगर है, 20 से 50 के रेंज में मैं एसोसिएट कहलाऊंगा। 50 से क्रॉस हुआ तो मैं क्या कहला जाऊंगा, done, I am, I am now called as the whole subsidiary company. मैं सब्सिडरी कंपनी कहला जाऊंगा तो मैं एसोसिएट नहीं कहलाऊंगा। उसी का आपका पहला पॉइंट लिखा गया है, the company is not a subsidiary of a another company. Okay, you got my point. चलो आगे बढ़ते हैं। स्मॉल कंपनी क्या होता है सर? स्मॉल कंपनी मतलब छोटा कंपनी, नाम से समझ आ रहा है। यस, छोटा कंपनी कुछ रिलैक्सेशन भी होगा, ठीक है। एक चीज ध्यान रखेंगे, पब्लिक कंपनी कभी भी छोटा कंपनी नहीं हो सकता, ठीक है। जो होल्डिंग और सब्सिडरी के रिलेशनशिप में है, भाई तुमको कोई बड़ा आदमी होल्ड कर हट करके करके रखा है और तुम बोलोगे कि मैं छोटा आदमी नहीं हो सकता ना, ये सब एक्सेप्शन है। तो चलो देखते हैं। Small company means a company other than company, other than public company, which has a paid up share capital not more than 50 lakh and turnover not than 2 crore. ये अभी फिलहाल आपके एग्जाम के लिए अमेंडमेंट हुआ है। जो 50 लाख पेड अप शेयर कैपिटल है, 4 करोड़ से 10 करोड़ हो चुका है भाई, और टर्नओवर आपका 40 करोड़ से 100 करोड़ हो चुका है। ओके, मतलब स्मॉल कंपनी मतलब अदर देन पब्लिक कंपनी जिसका पेड अप शेयर कैपिटल 4 करोड़ 10 करोड़ के रेंज में, 4 करोड़ से ज्यादा नहीं होना चाहिए यहाँ लिखा हुआ है, और 10 करोड़ सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो उसको एक्सीड कर सकता है। ओके, तो आप लिमिट देखेंगे 4 करोड़ और पेड टर्नओवर के केस में देखेंगे 40 करोड़। प्रोवाइडेड that ये जो कंपनी उसको कभी जिंदगी में तुम नहीं ट्रीट करोगे कि स्मॉल कंपनी, जैसे कि सेक्शन 8 में जो रजिस्टर्ड है, जो चैरिटेबल काम कर रहे हैं, उसको आप कभी भी नहीं बोलोगे कि छोटी कंपनी है। भाई तुम दया धर्म कर रहे हो, तुम्हारा तो दर्जा ऊपर होना चाहिए, तुमको छोटा क्यों बोलेंगे अपन, ठीक है। और दूसरा ये बोलता है कि company which is a holding and subsidiary company, holding और सब्सिडरी कंपनी है। मैंने स्टार्टिंग बताया था कि होल्डिंग तुमको कोई अगर ऊपर वाला हो, तुम्हारे सर में किसी का हाथ है, तो तुम छोटे कैसे हुए, ठीक है, समझ गए इस चीज को। A company which is incorporated under special act of parliament, जैसे आईसीएमआई, ठीक है, आईसीडब्ल्यूआई एक्ट, ठीक है, institute of cost and work accountant act, ये सब चीज जो स्पेशल एक्ट्स बने इसको आप स्मॉल कंपनी नहीं बोल सकते। ओके, अब बात करते हैं सेक्शन 8, अदर्स टाइप्स में बात करते हैं। सेक्शन 8 आपका इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर रिवोकेशन ऑफ द लाइसेंस का जनरली बहुत बार क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, तो आप ध्यान देंगे इस चीज को, ठीक है। कंपनी रजिस्टर तभी सेक्शन 8 में हो सकती है जब उसको सेंट्रल गवर्नमेंट लाइसेंस दे देगा। यस, सेंट्रल गवर्नमेंट से तुमको लाइसेंस लेना पड़ेगा एप्लीकेशन देके कि मुझे सेक्शन 8 में रजिस्टर्ड होना है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट तुमको तभी लाइसेंस देगा, पता है, जब तुम 3 कंडीशन फुलफिल करोगे। पहला, तुम्हारे object clause of the memorandum association में लिखाना चाहिए कि तुम चैरिटेबल एक्टिविटी करोगे, ठीक है। मैं बताऊंगा चैरिटेबल एक्टिविटी मतलब क्या होता है। चैरिटेबल एक्टिविटी करोगे, ठीक है। कंपनी को जो प्रॉफिट होगा उसका डिविडेंड नहीं बांटना है, और जो प्रॉफिट होगा सिर्फ और सिर्फ प्रमोशन ऑफ इट्स ऑब्जेक्ट में करना है। ये चीज ध्यान रखेंगे आप। 3 मेन कंडीशन है सेक्शन 8 के लिए, that the company must the MOA of the company must contain the charitable object in its object clause, and second है prohibits to distribute dividends to its member, and profit of the company must apply for the promotion of its object. Okay, done. अब company section 8 company may use limited और प्राइवेट along with its name, चाहे तो कर सकता है चाहे तो नहीं कर सकता, कोई दिक्कत नहीं। पार्टनरशिप फर्म चाहे जाके आगे से Partnership firm can be member of the company register in this section. Section 8 का चाहे तो मेंबर बन सकता है। एक चीज ध्यान रखेंगे, अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने तुमको लाइसेंस दिया है, अगर लगता है कि तुम कुछ कंट्रावेंस करते हो तो तुम्हारा चुपचाप प्यार से लाइसेंस छीन लेगा। प्रॉफिट बांट रहा है तू, दे लाइसेंस वापस कर, देखो सेक्शन के दर्जे से हटा देंगे और तुमको डायरेक्ट करेंगे कि अपना स्टेटस बदलो, या तो नाम को बदलो, या तो वाइंड अप करो, अमलगमेट करो ऐसे कंपनी के साथ जिसका सिमिलर ऑब्जेक्ट है। ओके, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास पूरा हक है कि he can revoke the licence at any time, अगर उसको लगता है कि तुम गलत काम कर रहे हो तो, ठीक है। और तुमको ऑर्डर दे देगा, क्या बोलेगा वो, कन्वर्ट कर अपना स्टेटस, सेक्शन 8 कंपनी था, बदल अपना नाम, समझ गए इस चीज को, नाम बदलवा देगा, वाइंड अप अमलगमेट बोलेगा, जिस सेम नेचर का तुम्हारा ऑब्जेक्ट वाला कंपनी उसके साथ जाके तुम मर्ज होगा, ठीक है, समझ गए इस चीज को। ओके, अब for the purpose of the section 8 charitable object मतलब क्या होता है? चैरिटेबल मतलब आप साइंस का प्रमोट कर रहे हैं, आर्ट्स का प्रमोशन कर रहे हैं, education, commerce, skill, vocation, talent और सोशल वेलफेयर का प्रमोशन करते हैं। ये इंक्लूसिव डेफिनेशन, इसके छोड़ और बहुत सारी चीजें हो सकती हैं, मैं इंक्लूड लिखा है यहाँ पर, इसके छोड़ और आगे भी चीजें हो सकती हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब इन इस चीज में एक चीज ध्यान रखेंगे कि सेक्शन बाकी सब लोगों को क्लियर 21 डेज का नोटिस लगता है जनरल मीटिंग के लिए, बट यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया कि 14 दिन में भी आप क्लियर नोटिस में यहाँ पर बुला सकते हैं। ओके, समझ इस चीज को। अब आता है conversion of the section 8 company, ठीक है। अगर आपको सेक्शन 8 कंपनी से कन्वर्ट होने और किस में होना है तो इस चीज के लिए सबसे पहले आपको स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। To pass special resolution for conversion to any kind of company, कोई भी काइंड ऑफ द कंपनी में कन्वर्ट होना चाहते हैं तो आपको स्पेशल रिजोल्यूशन लगेगा, और साथ ही साथ explanatory statement to be annex to the notice which detail of opting such conversion. Special resolution बोला मंगा रहे हो, बुला रहे हो, नोटिस दो, नोटिस दोगे, एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट भी दो और बताओ तुम्हारा डेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन क्या था, प्रिंसिपल ऑब्जेक्ट क्या था, और ये बताओ कि तुम अपना ऑब्जेक्ट को इस स्ट्रक्चर में क्यों फुलफिल नहीं कर पा रहे हो, तुम किस दिन बने, ठीक है, तुम्हारा ऑब्जेक्ट क्या है मेमोरेंडम एसोसिएशन के हिसाब से, और रीजन बताओ कि तुम सेक्शन 8 कंपनियों के काम क्यों नहीं कर पा रहे हो। समझ गए इस चीज को। अगर तुम अप्रूव करते हो तभी काम आगे बढ़ेगा, वरना नहीं बढ़ता भाई। Certified true copy of the SR with the copy of notice plus explanatory statement और रजिस्ट्रार इन एमजीटी 14। आपको क्या करना पड़ेगा, true copy of SR, SR का जो ट्रू कॉपी है पास किया कन्वर्जन के लिए उसको, और नोटिस का कॉपी विथ एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट आपको रजिस्ट्रार को देना पड़ेगा इन एमजीटी 14। रीजनल डायरेक्टर भी बता दो भाई आईएनसी 18 में, ठीक है। After submitting notice to RD within a week, अब जिस दिन तुम रीजनल डायरेक्टर को नोटिस दे दोगे, ठीक है, उसके एक हफ्ते के अंदर मस्त प्यार से तुमको पब्लिश करना पड़ेगा नोटिस को, ओन एक्सपेंस, अपने खुद के खर्चे में, कोई नहीं देगा तुमको खर्चा, खुद के खर्चे में तुमको पब्लिश करना पड़ेगा। अब पब्लिकेशन कैसे होगा, किसमें दोगे सर, मेन जरिया न्यूज़पेपर, हाँ, सब कोई पढ़ते हैं न्यूज़पेपर, लेकिन at least once in a vernacular newspaper, ठीक है, और एक इंग्लिश न्यूज़पेपर। वर्नैकुलर मतलब लोकल न्यूज़पेपर में और इंग्लिश न्यूज़पेपर में डिस्ट्रिक्ट लेवल में आपको देना पड़ेगा और Website में भी आपको प्लेस करना पड़ेगा, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को। कन्वर्जन ऑफ सेक्शन 8 आपके एग्जाम में फंसता है, तो कन्वर्जन ऑफ सेक्शन 8 में ये बोला गया है कि आपको पास करना पड़ेगा स्पेशल रिजोल्यूशन को। अगर कोई भी काइंड ऑफ कंपनी में कन्वर्ट होता है तो आपको एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट भी देना पड़ेगा नोटिस के साथ, नोटिस प्लस एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट। उसमें आप बताओगे कि मैं इस दिन date of, date of incorporation था मेरा, ठीक है, प्रिंसिपल ऑब्जेक्ट क्या था मेरे कंपनी का एज पर द एमओए, ठीक है। उसके बाद मैं बताऊंगा कि ये ऑब्जेक्ट मैं इस कंपनी में क्यों नहीं कर पा रहा हूँ सेक्शन 8 में, ये चीज़ भी तो मुझे बताना पड़ेगा। और एसआर की कॉपी, नोटिस कॉपी मस्त प्यार से तुम आरओसी को दो, आर अपने रीजनल डायरेक्टर को बताओ, रीजनल डायरेक्टर को जिस दिन बता दिया उसके हफ्ते भर के अंदर आपको पब्लिकेशन करना पड़ेगा अपने खर्चे में। एक तो वर्नैकुलर लोकल न्यूज़पेपर में करो और इंग्लिश न्यूज़पेपर में करो डिस्ट्रिक्ट लेवल में, ठीक है, और Website में भी प्लेस कर दो। ये आपका होता है सेक्शन 8 कंप्लीट। अब बात करते हैं फॉरेन कंपनी का। फॉरेन कंपनी नाम से समझ आता है ऐसा कंपनी जो बाहर से रजिस्टर्ड है। ध्यान रखना, company which is form and registered outside India by having place of business in India whether electronically और अदरवाइज। एक चीज ध्यान रखेंगे, कोई यूएसए कंपनी जाके अगर जापान में काम करे तो हमारे लिए फॉरेन कंपनी नहीं कहलाएगा, क्योंकि वहां कर ही नहीं रहे, इंडिया में काम नहीं कर रहा तो हमारे कोई काम का नहीं है, हम उसको जुडिशन में नहीं ला सकते। अगर वो यूएसए में रजिस्टर्ड है और यहाँ आके काम कर रही है तो हमारे लिए फॉरेन कंपनी होगा, ठीक है, उसको विदेशी कंपनी बोलते हैं नॉर्मल भाषा में। एक चीज ध्यान रखेंगे, वो कंपनी इंडिया में रजिस्टर्ड लेकिन बाहर जाके काम करे उसको फॉरेन कंपनी नहीं बोलोगे, उसको नॉर्मल कंपनी, इंडियन कंपनी ही बोलोगे। ओके डन, चलिए आगे बढ़ते हैं। गवर्नमेंट कंपनी क्या होता है? सर नाम से समझ आ रहा है, गवर्नमेंट कंपनी मतलब ऐसा कंपनी जो गवर्नमेंट होल्ड करते हैं। यस, लेकिन एक चीज ध्यान से सुनना, हर कंपनी जरूरी नहीं कि गवर्नमेंट होल्ड करे, हो सकता है उसमें स्टेक्स भी रखे हो, ठीक है। Means a company in which not less than 51% of paid up share capital held by, मतलब कम से कम इक्यावन परसेंट, फिफ्टी वन परसेंट हेल्ड करना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्ड कर रहा है या तो स्टेट गवर्नमेंट हेल्ड कर रहा है या दोनों मिलकर होल्ड कर रहे हैं, चल जाएगा भाई इस चीज को। Provided that subsidiary of government company shall be deemed to be the government company. समझ गए इस चीज को? ओके, तो मतलब सर आप यहाँ बोलना चाह रहे हो कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने 25% होल्ड कर दिया, ओके, और स्टेट गवर्नमेंट ने 30% होल्ड कर दिया, तो क्या यहाँ पास गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगा? Answer is yes, clause 6 के हिसाब से आपका गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आता है पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, एक छोटा सा टॉपिक है। पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मतलब क्या होता है? एलआईसी हो गया, आईडीएफसी हो गया, UTI unit trust of India, section 4 A of the company 1956 और एनी अदर नोटिफाई होता है, उसको पब्लिक फाइनेंस इंस्टीट्यूशन बोला जाता है, ठीक है। LIC life insurance corporation, IDFC infrastructure development financial corporation, ये सब चीज़ का नाम होता है, ठीक है। अब ध्यान रखेंगे पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सिर्फ और सिर्फ कौन कंस्टिट्यूट, कंस्टिट्यूट करेगा? सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, और एटलीस्ट 51% ऑफ गवर्नमेंट चाहिए, मतलब सीधी सी बात है गवर्नमेंट कंपनी ही इसको क्या कर सकती है, कंस्टिट्यूट कर सकती है। सर अब प्रोड्यूसर कंपनी क्या होता है? प्रोड्यूसर कंपनी जनरली ये होता है कि फार्मर जो एग्रीकल्चर है उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, उनका गुड स्टैंडर्ड बनाने के लिए प्रोड्यूसर कंपनी बनाया जाता है। उनको सपोर्ट करो, इनकम दो, प्रॉफिट कमाओ। This is the main motto of the producer company. एक चीज ध्यान रखेंगे, प्रोड्यूसर कंपनी 10 इंडिविजुअल और ज्यादा मिलके बन सकता है, दो इंस्टीट्यूशन और उससे भी ज्यादा मिलके बन सकता है, और दोनों के कॉम्बिनेशन में भी प्रोड्यूसर कंपनी बन सकता है। मतलब सर 10 इंडिविजुअल, ओके, 10 इंडिविजुअल और 2 इंस्टीट्यूशन और बाय द कॉम्बिनेशन 10 प्लस 2 दोनों मिलकर भी बना सकते हैं, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्टिव के लिए आप प्रोड्यूसर कंपनी बना सकते हैं, प्रोक्योरमेंट करो, प्रोडक्शन करो, हार्वेस्टिंग करो, ग्रेडिंग करो, सेलिंग करो, एक्सपोर्ट एक्सेट्रा। मतलब आपको फार्मर के लिए कुछ काम करना है भाई, देश की जमीन के लिए अगर काम करना है, प्रोक्योरमेंट करो मटेरियल का, प्रोडक्शन बैठाओ, हार्वेस्टिंग करो, ग्रेडिंग करो, सेलिंग करो, एक्सपोर्ट करो, इन सब केसेस में आपको प्रोड्यूसर कंपनी कहलाना, कहलाओगे आप। Okay done. अब मेन ऑब्जेक्टिव इनका क्या होता है पता है, जो कोऑपरेटिव बिजनेस है ना उसको कंपनी में लाना। ये सब काम तो नॉर्मल लेवल में ऑलरेडी चल ही रहा है, लेकिन उसको कंपनी में भी कन्वर्ट करना पड़ता है। ओके, समझ गए इस चीज को। तो pro-, procedure for the selection of the name of the company. Okay, नाम सेलेक्ट करने से पहले, ओके, आपका कंपनी इंकॉर्पोरेट करने से पहले आपको नाम सेलेक्ट करना पड़ेगा। कौन बताएगा? प्रमोटर बताएगा I N C 1 में, ठीक है। एक चीज आप ध्यान रखेंगे, जो नाम, जो नाम आप रखेंगे ना, अनडिजायरेबल नेम नहीं होना चाहिए, जैसे कि ध्यान से समझना, ठीक है। अभी नाम चल रहा है बिस्लेरी का पानी आप पिए तो एक बिलसेरी भी आ रहा है, ऐसा नाम जो too nearly name of the existing company होता है वैसा नाम नहीं रख सकते, ठीक है। और not allowed in board, commission, authority, control, municipal, minister etcetera, ये सब, ये सब टाइप के नेम आपको अलाउ नहीं किए जाएंगे। ओके, तो पार्ट 1 रिवीजन यही खत्म होता है। वेट करिए सेकेंड पार्ट का।